हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube channel GRY 2 India में स्वागत है। तो आज का हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं छात्र अधीक्षक 2024 की जो hostel warden 2024 से रिलेटेड जो computer सब्जेक्ट का जो 30 नंबर का ध्यान रखें तो 30 क्वेश्चन रहेंगे, 30 अंक रहेंगे, 30 मार्क्स का जो ये पेपर रहने वाला है उसी से रिलेटेड वेरी इंपॉर्टेंट computer के mcq. तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलो सेशन को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यानपूर्वक इस क्वेश्चन को रीड करें। देखिए क्या कह रहा है, a byte can represent any number between 0 और 1, और 0 और 1 एनी नंबर जो होते हैं यहाँ पे का कह सकते हैं। तो ध्यान से देखिए इसको, कह रहा है एक बाइट में 0 से कितने, यहाँ पे 0 से, हाँ, ये हटा देना यहाँ पे कि भाई 0 से यहाँ पे कितने बीस संख्या को दर्शाता है, तो ये दर्शाता है 255। तो यहाँ पे ध्यान रखें 0 से कितना होता है 255 यहाँ पे ये रिप्रेजेंट करता है बाइट। तो यहाँ पे सही ऑप्शन रहेगा बी ऑप्शन राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट कि the use of information technology to improve the ability of government to address the need of society is now. ये कह रहा है समाज की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए सरकार की जो क्षमता को सुधारने की जो IT के लिए जो उपयोग किया जाता है, जो यहाँ पे IT के लिए जो उपयोग किया जाता है, ई बिजनेस यहाँ पे नहीं होता है, ई एडमिनिस्टर नहीं होता है, वो होता है यहाँ पे ई गवर्नेंस। सही ऑप्शन रहेगा यहाँ पे दोस्तों, थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या थर्ड की बात करें, क्या कह रहा है थर्ड क्वेश्चन, यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन कह रहा है now most projector use cable और VGA cable from the computer as their input source. तो यहाँ पे कह रहा है कि अधिकांश प्रोजेक्टर जो इनपुट जो सोर्स होते हैं तो computer में केबल या वीजीए का उपयोग किया जाता है, तो वो कौन सी केबल यहाँ पे यूज की जाती है उस केबल का नाम बताना है। तो वो केबल है HDMI cable. कौन सी केबल है, HDMI। HDMI की फुल फॉर्म ध्यान रखें, हाई, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है ये, high definition definition multimedia interface, multimedia interface. Next question संख्या फोर्थ, फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है फोर्थ नंबर। ये कह रहा है which of the following use to create small letter above the line. कह रहा है यहाँ पे ये लाइन है, इसके ऊपर उठा हुआ दिखाई देना चाहिए उस text in M S Word. तो ये कह रहा है एम एस वर्ड में टेक्स्ट की लाइन के ऊपर जो छोटा अक्षर दिखना होता है उसका उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे किसका उपयोग किया जाता है, सब स्क्रिप्ट का, सुपर या अंडरलाइन या स्ट्राइक थ्रो। तो सही इसके सही आंसर होगा इसका सुपर स्क्रिप्ट, क्योंकि यहाँ पे टेक्स्ट को ऊपर उठाना है, मतलब एक्स की पावर 2 इस तरीके से, ना कि इस तरीके से।
यदि इस सब स्क्रिप्ट की शॉर्टकट की पूछे तो कंट्रोल प्लस आपको ध्यान रखना इक्वल टू। सुपर स्क्रिप्ट की पूछे तो ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है, control plus shift plus plus plus. Okay, underline की शॉर्टकट की की बात करें कंट्रोल प्लस यू याद रखना है। अंडरलाइन से रिलेटेड एक और क्वेश्चन बनता है जिसका नाम है यहाँ पे फॉन्ट स्टाइल। यदि पूछ लेता है कौन सी फॉन्ट स्टाइल नहीं है वो बताओ, तो होती कौन कौन सी है, बी होता है, आई होता है, यू होता है और एक रेगुलर होता है। तो बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन और रेगुलर, तो ये फॉन्ट स्टाइल होती है। यदि यहाँ पे ही क्वेश्चन पूछ लेता है बोल्ड की शॉर्टकट की तो ध्यान रखे कंट्रोल के साथ बी, आई का पूछ लेता है तो ध्यान रखे कंट्रोल प्लस आई, और यू का मतलब अभी जस्ट अभी हमने देखा कंट्रोल प्लस यू. ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या फाइव के is a software robot that automatically executed the long list task. तो ये कह रहा है एक सॉफ्टवेयर रोबोट जो स्वचालित कार्य को एक लंबी सूची को निष्पादित करता है, तो वो क्या होता है, वो सॉफ्टवेयर, तो वो होता है बोट। सही आंसर आएगा यहाँ पे second number. Next in D A S D, ध्यान रखें D A S D, question क्या पूछा है, डी ए एस डी में यहाँ पे पूछा है what is your full form of A, इसकी फुल फॉर्म बतानी, तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है आपको ध्यान होना चाहिए। तो यहाँ पे इसकी फुल फॉर्म ध्यान रखें पहले, तभी ये आंसर राइट होगा। तो डायरेक्ट ए का मतलब है access, direct access storage device, और इसने पूछा है ए का, ए का होता है एक्सेस, तो सही ऑप्शन रहेगा यहाँ पे फर्स्ट नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सेवन, क्वेश्चन संख्या सेवन की बात करें, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। कह रहा है विच ऑफ द फॉलोइंग, ध्यान रखें which keyboard, sorry which keyboard shortcut key in Microsoft Excel 2016 should use the insert in new worksheet, new worksheet from Window 10 operating system. कि भाई विंडो 10 ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको कीबोर्ड से जो नई वर्कशीट इंसर्ट करने की शॉर्टकट की यहाँ पे बतानी है। तो यहाँ पे वो वर्कशीट के लिए शिफ्ट के साथ किसका यूज किया जाता है, एफ इलेवन का यूज किया जाता है। सही ऑप्शन रहेगा यहाँ पे फर्स्ट। तो यहाँ पे ए ऑप्शन राइट होगा, शिफ्ट के साथ एफ इलेवन, शिफ्ट के साथ F eleven. Okay, very important है ये क्वेश्चन, ध्यान रखना। चले नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या एट कि print screen key on computer keyboard belong which of the following category. तो यहाँ पे ये कह रहा है, वेरी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, कह रहा है कंप्यूटर कीबोर्ड पर प्रिंट स्क्रीन निम्नलिखित किस श्रेणी में, यहाँ पे कौन सी कैटेगरी में आता है वो यहाँ पे बताना है। तो टाइपिंग की तो होगा नहीं, फंक्शन की जो होती है वो एफ वन से लगा के एफ ट्वेल्व तक होती है, और यहाँ पे पूछा प्रिंट स्क्रीन। जो कंट्रोल की होगी नहीं, यहाँ पे लास्ट जो बचा वो है स्पेशल पर्पज की। और फंक्शन की की बात करें यहाँ पे दोस्तों तो एफ वन से लगा के एफ वन है, एफ टू है, ये सभी याद रखने हैं आपको। एफ थ्री है, एफ फोर है, एफ फाइव है, एफ सेवन है और एफ इलेवन है और एफ ट्वेल्व। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। एफ वन जो होता है हमेशा हेल्प प्रोग्राम के लिए, एफ टू किसी भी फाइल या फोल्डर का क्या करना हो, नाम चेंज करना हो, एफ थ्री सर्च के लिए हो गया, एफ फोर की बात करें ये रीडू के लिए हो गया, और एफ फाइव की बात करें ये रिफ्रेश के लिए हो गया, और पावर पॉइंट में एफ फाइव का यूज जो होता है वो स्लाइड शो के लिए भी होता है, स्लाइड शो के लिए। F seven spelling and grammar, spelling and grammar के लिए, एफ इलेवन चार्ट के लिए और एफ ट्वेल्व सेव एस के लिए। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, ध्यान रखें दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या नाइन कि J S P file extension stand for, J S P file का यहाँ पे एक्सटेंशन का स्टैंड बताना है, तो वो होता है जावा सर्वर पेज, सही ऑप्शन रहेगा second number. Next question, which of the following is example of absolute cell reference in M S Excel. तो एम एस एक्सेल में जो यदि आपको पूछे सेल रेफरेंस कौन कौन से, सेल रेफरेंस दो टाइप के ही होते हैं एम एस एक्सेल में, एक होता है absolute cell address cell reference और एक होता है यहाँ पे relative cell cell reference cell reference. अब यहाँ पे देखिए, अब इसका सही आंसर क्या होगा। एब्सोल्यूट सेल एड्रेस के अंदर क्या होता है, डॉलर आता है पहले, फिर अल्फ़ाबेट और फिर वापस डॉलर और फिर वन। जैसे ए वन का यहाँ पे इस तरीके से रिप्रेजेंट होता है, तो ये यहाँ पे एब्सोल्यूट सेल एड्रेस का एग्जाम्पल है। ओके डन। और रिलेटिव के अंदर क्या होता है, डॉलर का यहाँ पे उपयोग नहीं किया जाता, ये ध्यान रखें। चलते हैं नेक्स्ट। फिर होता है which of which component on the motherboard is responsible for powering your laptop BIOS. BIOS firmware में ये पूछ रहा है कि आपके लैपटॉप में बायोस फर्मवेयर को पावर देने के लिए मदरबोर्ड का कौन सा यहाँ पे जो डिवाइस या घटक है जो यूज किया जाता है। तो जो उत्तरदायी कौन सा रहता है, तो पहले ध्यान रखें BIOS basic input output system full form याद रखें, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। और अब यहाँ पे बात करें रेस्पॉन्सिबल होता है मदरबोर्ड का कंपोनेंट जो यहाँ पे यहाँ पे क्या होगा, वो होगा सी मोस। क्या आंसर होगा, थर्ड नंबर सी मोस यहाँ पे राइट हो जाएगा दोस्तों। तो इसकी फुल फॉर्म भी ध्यान रखें, सी मोस की फुल फॉर्म ध्यान रखें, बहुत बार एग्जाम पूछा गया। फुल फॉर्म है इसकी C O M complementary ध्यान रखें complementary metal oxide metal oxide semiconductor semiconductor. तो ये इसकी फुल फॉर्म ध्यान रखनी। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या ट्वेल्व कि which of the following is a disadvantage of use of property software rather than open source software. तो यहाँ पे ये जो क्वेश्चन पूछा है बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है। कह रहा है इनमें से जो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है जो उसका मालिकाना सॉफ्टवेयर का उपयोग करने का नुकसान क्या है वो बताना। तो यहाँ property can be accessed with password, use on property system या यूज विथ इंटरनेट कनेक्शन। तो यहाँ पे कह रहा है प्रॉपर्टी सॉफ्टवेयर यूज है मोर एक्सपेंसिव, तो प्रॉपर्टी सिस्टम जो होता है सॉफ्टवेयर जो होता है ये मोर एक्सपेंसिव होता है। सही ऑप्शन रहेगा यहाँ पे फोर्थ नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, distributed with explicit legal warning not modify and technically lock locked is prevent other developer from seeing and modify its source. तो यहाँ पे कह रहा है कि भाई कुछ हो गया है यहाँ पे, तो वो ऐसा कौन सा सॉफ्टवेयर है जो यहाँ पे वार्निंग नॉट मॉडिफाई करता है और typically lock prevent developer from seeing modify its source. तो यहाँ पे देखा जाए तो वो सॉफ्टवेयर होता है प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर, सही होगा थर्ड, मतलब स्वयं का जो सॉफ्टवेयर होता है उसी को वो क्या कर सकता है, देख सकता है और एडिटिंग कर सकता है और मॉडिफाई कर सकता है। Next forty number, a name और number use identity storage location in device. तो यहाँ पे स्टोरेज लोकेशन जो होता है वो होता है एन एड्रेस, सही ऑप्शन रहेगा third number. Next fifteen number, fifteen number question क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है which of the following part of operating system interact with a specific hardware. जो हार्डवेयर से जो इंटरेक्ट होता है वो होता है कौन सा सॉफ्टवेयर, वो होता है डिवाइस ड्राइवर, सही ऑप्शन रहेगा फर्स्ट नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सिक्सटीन की बात करें कि what is the shortcut key apply date format with day month और ईयर इन एक्सेल। अब डेट फॉर्मेट बताना है, देखिए डेट फॉर्मेट जो होता है वो होता है यहाँ control plus shift plus H, okay, तो यहाँ से ऑप्शन रहेगा first number. Next seventeen number, what is the length of I P version four address in of nibble. I P version four का जो एड्रेस होता है वो होता है एट निबल, सही ऑप्शन रहेगा third number. Okay, next question की बात करें eighteen number, in which topology does a single cable connect all node. जो सिंगल केबल से सभी नोड जो कनेक्ट होती है वो कौन सी टोपोलॉजी होती है वो आपको यहाँ पे पूछा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सही आंसर होगा वो बस टोपोलॉजी। कौन सी होगी, बस टोपोलॉजी राइट होगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 19, क्वेश्चन संख्या 19 क्या कह रहा है, who among the following is called father of computing. तो सुपर कंप्यूटिंग के जो फादर है वो कौन थे? तो यहाँ पे ध्यान रखें, वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया था ये। तो यहाँ पे होगा वो सेमोर क्रे, सही ऑप्शन रहेगा सेकंड नंबर। नेक्स्ट 20 नंबर कि what is the maximum zoom in percentage M S Word. M S Word में आप कितना जूम कर सकते हो मैक्सिमम? तो मैक्सिमम जो जूम होता है वो होता है 100। कितना होता है? 100। आप 100 तक आप इसको जूम कर सकते हो। ओके, 400 की बात करें किस में पूछा जाता है, तो ध्यान रखें एम एस पावर पॉइंट में होता है ये डिफ़ॉल्ट पावर पॉइंट। तो दोस्तों ये थे टॉप 20 MCQ जो hostel warden से रिलेटेड एग्जाम में पूछे जाने वाले सवाल है। तो वीडियो को ज़रूर देखें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो बस आज के लिए इतना ही, थैंक यू।